हेलो स्ट्रेंज वेलकम तूड डियने क्लास होग यू आर वेल और आज ही हमारा फर्स्ट डे है जो जहांके हमने बताया था कल ही आपको बता दिया था कि हमने एक नया चैनल पनाया है जिसका नाम है डियने क्लासे और यहां पे हम नाइन्थ और टेंथ की बैस लेकर आ रहे ह हम क्लास नाइन्थ वालों को कल से भी स्टार्ट करने वाले हैं तो सबसे पहले हम क्या करेंगे कि पहला चैप्टर हम मैध का देखेंगे तो पहला चैप्टर जो मैध का है वो है रियल लंबर तो रियल लंबर सबसे पहला चैप्टर कौन सा है रियल लंबर वैसे तो सारे चैप्टर में क्या हुआ है कि सीवीसी बोर्ड में ज्यादा तरर असे डिलीट कर दी है कुछ टॉपिक से हैं तो डिलीट कर दी है वैसे पहले चैप्टर में एक टॉपिक आता है है आप लोगों ने पढ़ा होगा कि योटीड डिवीजन लेमंकों तो कि यह तोस्ति है और ये टापिक हमारे सीबिस्ती ने क्या किया कि इसको ici करके इसको आज़े उस्ट यह दूसरा चैप्टर होगा उसमें फरलेर्ब हो यह मिलेगा आपको यह डिटेल में देने के लिए इसको अलग से एक टॉपिक बनाया गया है और यह फुर्स permett से हटा दिया यह यह आ यह शर्तायाग्छ से हटाया गया है िसे टॉपिक जहां से इस्टार्ट होता है और दूसरा टॉपिक है और पर अरिफमेटिक अब इसमें चुछ करेंगे इसको हम आगे चलके बार में भी क्योंकि यह बहुत ब्रॉड टापिक बना दिया गया लिए तो सबसे पहला काओ मार क्या होगा कि इसको हम डिलीट करेंगे और दूसरा टॉपिक बारमानने कि सब्वान ऐसमारा आरिफ्मेटिक फैक्राइजेशन है फंडमेंटल और अरिद्मेटिक तो फंडमेंटल जो बैभी शोल절 एन ठाझेशन है तो तो मैं दिस्कस करेंगे टॉपिक क्या है पर्णामेंडल थियोरम और अरिटमेंटिक्स पर्णामेंडल थियोरम आप अरिटमेंटिक्स अब सबसे पहले इसको जानने से पहले इसको समझना होगा अब यह हि बता चलिया ढकर बेख करेंगे हम साघ्याइन फ़यरelnम्बर अब यह चैप्टर हमारा क्या पताता है कि हम जुबी बाते करेंगे हमाने जो भी बाते करेंगे हर थे करेंगे भूर्च नंबरessel थे ब Quinn बढ़ टा यह दो भागों में दिवाइड रुगा था मेंली पहला कौन सब्सक्राइब रियल नंबर सेकंड वन इस इमेजनेरी इमेजनेरी नंबर तो हमको यह चैप्टर दिया गया हमको इसके बारे में इस चैप्टर में नहीं पढ़ना है प्लास नाइन घंग से पढ़े होंगे तो रियल नंबर पता होगा इमेजनेरी नंबर पता होगा तो हमको इस चैप्टर के बारे में पढ़ना है इस चैप्टर के बारे में नहीं पढ़ना है यह हमारे स्लेवस में चैप्टर है रियल नंबर और यह यहाँ पे नाइन का एक स हम केलकोलेट करते हैं हमारे कैलकोलेशन में आता है उसेन कहते हैं ऐद सबसे बड़ी बात क्या है यहां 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 वंबर हो गया डीए वंडामेंटल थी Meinung अरितमेटिक्स पढ़ रहा है अप fundamental theorem of arithmetic हमें क्या बताता है हमें बताता है कि जो भी हम factorization करते हैं जिस भी number का factorization करते हैं उनको कहता है कि हमारे वो prime factor होते हैं factorization करने पर जो भी number आता है वो हमारा क्या होता है prime factor होता प्राइम फैक्टर मीन्स अब आपको मताते हैं जैसे अब दो नमबर होते हैं एक होता है प्राइम नमबर और दूसरा क्या होता है कंपोजित नमबर यह सब देखो क्लास 7 की बाते हैं कंपोजित नमबर यह सब यहां भी आके पढ़ाना पड़ता है जो ध्यान से नहीं पड़ता है तो प्राइम नमबर और कंपोजित नमबर अब कह रहा है कि प्राइम नमबर सबसे पहले तो सोचिए होता क्या है आपने पढ़ा सेवन में भी पढ़ा एक में भी पढ़ा प्रा नमबर जिनके सिर्फ दो फैक्टर्स होते हैं जैसे की एज एक्जामपल लें ले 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 लिए अब यहां पर टू क्या हमारा प्राइम नमबर है कैसे प्राइम नमबर है यह भी हम समझते हैं सबसे पहली बात क्या कैसे प्राइम नमबर हुआ यह हमारा क्यूंकि इसके दो ही फैक्टर होंगे अब इसका हम जब फैक्टराइजेशन करेंगे मीन्स इसको जब हम डिवाइज करेंगे तो यह किसे किसे कट रहा है यह कट रहा है या तो टू से कट रहा है जो नमबर टू है वो टू से कट रहा ह और नंबर 2 1 से भी कटता है, सब को पता है, अब जब सब को पता है, नंबर 2 जो है, ये 2 से भी कटता है, और 1 से भी कटता है, तो इसके फैक्टर कितने होगे, ये रहे 2 फैक्टर, 2 से भी कट रहा है, और 1 से भी कट रहा है, इसके 2 फैक्टर हो गए, अब जब 2 फैक्टर हो है तो 3 को डिवाइट करने पर हमने क्या देखा हमने देखा कि 3 1 से भी कट रहा है 3 को डिवाइट कर फिरी वन से भी कट रहा रहा है इसके मैकसिमम कितने इसके दो फैक्टर तो यह चैनल चेंदे फाइब को भी चेक कर लिए ऐसे जितने नंबर जिसके दो फैक्टर होते हैं उनको कहते हैं प्राइम नंबर और एक हो गया अब कमपोजित नंबर का ओन होगा कंपोजिट नंबर होगा जो नंबर जो नंबर प्राइम नंबर नहीं हो जो नंबर प्राइम नंबर नहीं है वो सारे कंपोजिट नंबर है अब जब वो सारे कंपोजिट नंबर है तो सोचिए कौन ऐसे नंबर है जो कंपोजिट नंबर हो सकते हैं हम लेते हैं 4 को, 4 ले लिए, 5 के बाद क्या है, 6 को ले लिए, 7 होगा, नहीं होगा, क्योंकि 7, 1 से कतेगा, और 7 से कतेगा, 7 is the number which can be divided by 1 और 7, तो 4, 6, 8, 9, ऐसे sun, जो भी जाकर जाएंगे, मतलब greater than 2 factor, मतलब किसी भी नंबर, जो नंबर जिसके फैक्टर दो से जाधा हो, अब 2 से जाधा होने का फैक्टर का क्या मतलब है, 4 किससे किस से जिवाइड होगा, 4 1 से भी डिवाइड होगा, 4 2 से भी डिवाइड होगा, 4 3 से सब्सक्राइब तो आप ध्यान से देखिए कि प्राइम नंबर के कितने फैक्टर होते हैं मैक्सिमम दो और नमबर पर तो जब नमबर के तीन फैक्टर हो गए तो इसके कोंपोजिद नमबर ग। पढ़ेजिए अपनी कॉपी में एट का चेक करीए नाइंग का चेक करीए सारा चेक करिये चेक करके हमको ये बताईए कि ये सारे जो हैं क्या ये अधिया हैं और आगे बढ़ते हैं अपने में धिरम की तरफ fundamental theorem of arithmetic इसकी तरफ हम बढ़ते हैं अब इसकी तरफ बढ़ने से पहले आपको एक चीज बता दे कि आपने factorization किया होगा आपने factorization किया होगा आगे भी पहले भी किया होगा नाइंत में भी किया होगा थोड़े बहुत आपको factorization आते होंगे LCM HCF निकालना आता होगा थोड़ा वोण यूगलिक डिवीजन निर्मा ये तो क्या है कि इसको थोड़ा सा ना सीवेसी गोड़ वालों ने थोड़ा सा आगे कर दिया है वरना थोड़ा सा और आसानी होती इसको समझने में बाकी हम आगे भी बढ़ाएंगे दिट क्लास 10th का और क्लास 9 का पूरा मैर पूरा साइन्स की घीचर साभी टीन फैकल्ति हैं हमारे पास वाकी दीरे-दीरे जैसे जैसे वह पायेगा हम आगे और अपनी कोसिश जारी रखेंगे वाक्यां हमारे साथ बस बने दिये और अगर अच्छे परसेंटेज और अच्छे मा गवाज़व का थेरम को पता चल citi अब आदिमेतिक्ष जीथा तीरम को पता चलिए किसी सब्सक्राइब इंए यहां बोन हम्पोजिट नमबर को अब को अबनो क्त्का फिनि होग किण सब्सक्राद १यल ग्लीय को किसे चाहर विकपोजिट नंबर मिलास का ञाइब से नोमबर है यहां त्योन आपक जिक सिम्धी सब्नल ये से च्षिक्पाइब साधियर होते हैं तो वह प्राइम नमबर के फैक्टर होते हैं मतलब य estás जैसे यह एकामपल क्राइब भैसरे करना ,शन मतलब ुछ कहते हैं कि प्राइम प्राइम फैक्टर वाला साफसे छोटा वाला वह होगा 2, 2 से 30 को किया divide, आ गया कितना? 15, इसके बाद क्या होगा? इसके बाद होगा 2 से 30 को divide किया 15 आया, अब क्या निक 2 से divide होगा? नहीं होगा, 15 है, अब इसका जो minimum factor है, वो भी prime factor, minimum prime factor होगा, ऐसे तो देखो उसके 2 factor है, दो factor क्या ज्यादा है, लेकिन जो छोटे छोटे factor हम बता रहे हैं, 15 के जो factor होते हैं, 1 होते हैं, 3 होते हैं, 5 होते हैं, और एक अपना 15 ही होता है, अब इसमें क्या है, 1 तो छोड़ी दीजी, अब 3 है, 3 हमारा क्या है, ये minimum factor होगा, अब हम 3 को minimum इसके factor से क्या करेंगे? दिवाइट कर देंगे अब 15 को हमने इसके मिनिमम फैक्टर से डिवाइट किया तो 35 जब 15 अब 5 इस आलसो प्राइम नंबर यह तो अकेला प्राइम नंबर ही बचा तो यह अपने खुद से हिकटेगा तो यह हो गया 2 इंटू 3 इंटू 5 किया तीन ओ प्राइम फैक्टर है इसका मतलब इस कमपोजित नंबर के तीन फैक्टर 3 प्राइम फैक्टर है इस कमपोजित नंबर के कि TFF है कि सारे इंट फैक्टर है II जिस जबी नंबर से आप डिवाइड कर रहे हैं प्राइम फैक्टराइजेशन का यही में मोटो है कि सारे नंबर जो हो वो प्राइम फैक्टर ही होने चाहिए अब आपको एक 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 जामपल लेते हैं 54 256 को 256 इसका जो सबसे पहला प्राइम हैं यहांब यहां से इसको किया दिवाइड और बिष्टी इतां है अब फिर से देखो यहां पे ईवेन नंबर है इसका मतलब से दिवाइड हो जाएगा अब इएट से डिवाइड होता सबको पता है तो टु पिल से दिवाइड किया एस 54 को डिवाइड करना है अब खुद से दिवाइड किया फिर से प्रिट से निया बेशान क इसका मतलब एट बार टू इंटू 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 इंटू-इंटू-इंटू-इंटू- 1234567 टुब यह जाके यह सारे प्राइम फैक्टर जो है यह जाए परफिक्टी सिक्स अब यह जोटोर फिप्टी सिक्स बना आया इन्हों ने यह तो प्लाइब एक जो गर्ण नंबर से यह तो थाएक कंपोजीग नंबर यह था एक चुलोर कि अब हम दो इसको क्या किया कि प्राइम फैक्टर क्या प्राइम फैक्टर मेशन में क्या होता है उसी नंबर से not अजो फोत प्राइम नंबर तो युह सारी प्राइम फैक्टर प्रॉत कौन who मैं इसका कौन क्वा तू लुगक यह सबको पता चला इसकी Mach 5 x 8 हुआ अब बाकी इसके बाद हम आपको यहां तक आगर आपका टॉपिक क्लियर हो गया हो तो आप इसको नोट कर लीजिए बाकी जो भी क्लास होंगी हम आगे के टॉपिक में अगली क्लास में कवर करें गया थैंक यू